Hello, welcome to the SSC English series. Set number तेरह का सॉल्यूशन आज हम लोग देखेंगे। सेट नंबर तेरह तक सीरियल नंबर उल्टा पुल्टा प्रिंट हुआ हुआ, इससे परेशान मत होइएगा। चलिए शुरुआत करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। कॉमन एरर का क्वेश्चन है। Please put on a note declaring that Monday will be a holiday. देखिए, पुट ऑन ए नोट नहीं होगा, put out a note. Put out का बहुत सारा मतलब होता है, फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब आग बुझाना भी होता है और इसका दूसरा मीनिंग होता है पब्लिश करना या इशू करना। तो पुट ऑन के जगह पुट आउट होगा, एरर है पार्ट वन में यानी ए में, ऑप्शन नंबर एक सही आंसर। हमारा अगला वर्ड है, अगला क्वेश्चन है सिनोनिम्स का, ठीक है। वेटरन का सिनोनिम्स बताना है। वेटरन का मतलब होता है अनुभवी, ठीक है। तो जिसको अनुभव की कमी हो किसी फील्ड में उसको एमेच्योर कहते हैं। एमेच्योर शौकिया भी होता है, जो अनप्रोफेशनल होता है, प्रोफेशनल नहीं कोई काम कर रहा है तो एमेच्योर है। और एमेच्योर का मतलब होता है एक और मीनिंग, जिसमें एक्सपीरियंस की कमी हो किसी पर्टिकुलर फील्ड में, तो ऑप्शन नंबर चार सही आंसर होगा। बाकी है यूथफुल मतलब युवा, प्लाएबल मतलब फ्लेक्सिबल लचीला, और एक्सपर्ट मतलब निपुण। ओ डब्ल्यू एस का क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, to make a long story short, किसी लंबे बात को शॉर्टकट में या संक्षेप में बता देना। तीन नंबर ऑप्शन सही आंसर होगा इसका। Used to end an account of events quickly. Question number चार में आपको क्वेश्चन नंबर चार में इनकर्सन का सिनोनिम्स बताना है। इनकर्सन का मतलब होता है सडन अटैक, आकस्मिक हमला। हर्ट मने चोट पहुंचाना, रिट्रीट मने पीछे हटना, एग्रेसिंग एग्रेशन मतलब आक्रामकता, और कट मतलब काटना। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर होगा, सही सिनोनिम्स होगा। Question number five, steal someone's thunder.
किसी के कुछ करने से पहले वो काम खुद कर देना और उसका क्रेडिट ले लेना। ऑप्शन नंबर चार सही आंसर होगा। Question number six, common error का क्वेश्चन है। We are pleased that our daughter is married with such a nice man. With के जगह टू होगा। बी या गेट मैरिड टू समबडी, किसी से शादी होना। ऑप्शन नंबर बी में एरर है, आंसर होगा option two. Question number seven, parajumble है, रीअरेंजमेंट है। देखिए पी के बाद तो क्यू होगा ही होगा। A developing economy also needs to have some notion of external balance. शुरू होना चाहिए आर से। At the very least a developing country also needs to have. R को अंत में भी लिख सकते थे, लेकिन अंत में लिखने के लिए एट द वेरी लीस्ट के पहले कॉमा रहना चाहिए या बैलेंस के बाद कॉमा रहना चाहिए, जो नहीं है, इसीलिए आर शुरू में लिखा जाएगा और उसके बाद पी क्यू आएगा। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर एट में आपको वॉइस चेंज करना है। When did Rohit return my bike, तो हो जाएगा when was my bike returned by Rohit. Option number एक सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन में आपको ब्रैकेटेड पार्ट में अगर कोई एरर है तो उसको इम्प्रूव करना है। Both the families were invited but neither accepted our invitation. Option number एक होना चाहिए, पास्ट की घटना है इसलिए पास्ट इंडेफिनिट टेंस का उपयोग करेंगे। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर। क्वेश्चन टेन में आपको करेक्ट स्पेलिंग बताना है। S E N T R E I S centuries गलत है, इसमें सही स्पेलिंग होगा S E N T E R I S. Surgeon का स्पेलिंग सही है, आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू। सिबलिंग्स में डबल बी दिया है, एक बी हटाएँगे। सिबलिंग का मतलब होता है सहोदर भाई बहन। इमोलेट में सिंगल एम है, डबल एम कर देंगे। इमोलेट का मतलब होता है मार देना जान से, तहस नहस कर देना या फिर बलि के रूप में चढ़ा देना, बलि चढ़ा देना।
क्वेश्चन नंबर इलेवन, रॉट का साइनोनिम्स बताना है। रॉट का मतलब होता है सड़ना, तो इसका साइनोनिम्स होना चाहिए डीके। ऑप्शन नंबर चार सही है। बाकी वर्ड्स के मीनिंग देखते हैं। मैच्योर मतलब परिपक्व, स्टैग्नेट स्थिर हो जाना, प्रगति रुक जाना, गति रुक जाना। स्मेल का मतलब गंध, गंध आना, सूंघना। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में आपको एंटोनिम बताना है फटीग का। फटीग का मतलब होता है थकान, तो इसका एंटोनिम्स होगा ऊर्जा। ऑप्शन नंबर तीन सही है, विगर। विगर मतलब होता है ऊर्जा। रेस्टिव का मतलब होता है बेचैन। स्लाउच का मतलब होता है लेजी पर्सन या लेजी मूवमेंट। टायर मतलब थकना। Question number thirteenth, bracketed part जो सेंटेंस का है अगर उसमें इम्प्रूवमेंट रिक्वायर्ड है तो इम्प्रूवमेंट करना है। You are what you have eaten नहीं, have eaten के जगह ईट होगा। ऑप्शन नंबर दो सही आंसर होगा। आप वही हो जाते हैं जो आप खाते हैं। चल रहे हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की तरफ। Question number fourteen, O W S का क्वेश्चन है, regard with disgust and hatred, नफरत करना। तो टीज का मतलब होता है तंग करना, दो में है अबहोर, इसका मतलब होता है नफरत करना या घृणा करना। तो चौदह का आंसर होगा ऑप्शन नंबर टू, रिडिक्यूल या स्नियर का मतलब होता है मजाक उड़ाना। आंसर है दो। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, आपको खाली स्थान भरना है दिए गए ऑप्शन से। The investigations revealed a dot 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 lack of efficiency in the functioning of the airlines, conspicuous lack of efficiency. जांच पड़ताल से पता चला कि एयरलाइंस के फंक्शनिंग में स्पष्ट रूप से एफिशिएंसी का अभाव था। ऑप्शन नंबर तीन सही आंसर होगा। प्लेन मतलब सादा सीधा, ऑब्सक्योर मतलब not clear और कंसील्ड मतलब हिडन, छिपा हुआ।
सिक्सटीन में फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। In India Hindi is the most widely spoken language. Widely spoken language मतलब ज़्यादा बोला जाने वाला भाषा, या मोस्ट वाइडली है तो सबसे ज़्यादा बोला जाने वाली भाषा। ऑप्शन नंबर चार is the correct answer. Profusely का मतलब बहुत ज़्यादा खर्चीले रूप से, रिचली और डीपली का मतलब होता है गहराई से, रिचली मतलब होता है बहुत ज़्यादा। Select the word with the correct spelling. ओहो हो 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 हो, देखिए भाई रैपिंग का स्पेलिंग सही है। रैपिंग मतलब रैप मतलब लपेटना। बरगंडी में बी के बाद ए नहीं होगा बल्कि यू होगा। स्ट्रेसेस में आर ई के बाद सिंगल एस नहीं, आर ई के बाद डबल एस होना चाहिए। और स्टेंचेचेज में डबल एच क्यों दिया है? अट्ठारह में आपको बताना है नरेशन चेंज करके। द कोच सेड ब्रेवो, तो जाहिर सी बात है कि उसने प्रशंसा किया तो अप्लाउडेड होगा। और अप्लाउड किसका किया? पुनीत का, तो ऑप्शन नंबर एक सही आंसर हो जाएगा, एकदम सरल तरीका। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, ये आपको पाराजंबल है, रीअरेंजमेंट है, बहुत आसान है। Gone are the days when we could think of ourselves as a closed economy and not really worried about R Q P. बहुत सरल। वो दिन चले गए जब हम लोग अपने आप को क्लोज्ड इकोनॉमी मानते थे और परवाह नहीं करते थे कि दुनिया का व्यवसाय और पे, पेमेंट्स कैसा है, भुगतान क्या है, कैसा है। Question number twenty O W S का क्वेश्चन है। अनेबल टू बी डिस्ट्रॉयड और रिमूव्ड, जिसको न तो तहस नहस किया जा सकता है न हटाया जा सकता है। इन इरेडिकेबल, अमिट, जिसको मिटाया नहीं जा सकता। ऑप्शन नंबर एक सही आंसर होगा। हैबिट आदत, वॉर्न थका हुआ, फिक्स्ड मतलब तय। अब आते हैं क्लोज टेस्ट में, बहुत आसान है। An ideal policeman is a myth, एक आइडियल पुलिसमैन एक मिथ होता है। You come across him, come across होना चाहिए, बाई इक्कीस का तीन। Only in crime fiction. Equally elusive is good policing, उतना ही भ्रामक है, इल्यूसिव मतलब भ्रामक, समान रूप से भ्रामक है गुड पॉलिसिंग, तो समान रूप से के अर्थ में बाईस में भी तीन होगा इक्वली, सही आंसर है तीन, बाईस का। An idea that even the best of criminal justice thinkers have found it difficult to define. यहाँ रिलेटिव प्रोनाउन के रूप में दैट होगा, तेईस का एक।
This is why in what is a chaotic world we have to reluctantly settle for an imperfect policeman. Settle for something का मतलब होता है कोई चीज़ से संतोष कर लेना। एंड एन इनएडिक्वेट सिस्टम, नीचे वाला लाइन ऊपर वाले लाइन का ही रिपीटेशन है, इसलिए फालतू टाइपिंग मिस्टेक है। एन इनएडिक्वेट सिस्टम 25 का 2, फिर से एक बार बोल दें, 21 का 3, 22 का 3, 23 का 1, 24 का 4 और 25 का 2। ये था सेट नंबर 13 का सॉल्यूशन। मिलते हैं अगले सेट के सॉल्यूशन में। Thank you.